Ransomware अटैक, वो अटैक जो बेहद खतरनाक है। नाम तो सुना होगा आपने, नहीं सुना तो फिर बेहद ध्यान से सुनिए। अगर आपकी कंपनी के लिए यह अटैक हुआ तो सोचिए सब कुछ तबाह, क्योंकि हल्दीराम के भीतर भी ऐसा ही हुआ था। अब आप सोच रहे होंगे कि कंपनी के भीतर यह Ransomware अटैक है क्या, यह जानेंगे आज हम। हमेशा की तरह हमारे साथ हमारे खास मेहमान साइबर गुरु इस वक्त मिस्टर अनुज अग्रवाल हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे समझेंगे आखिरकार ये अटैक होता कैसे है। अनुज जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। कंपनी के लिहाज से ये Ransomware अटैक और हल्दीराम का प्रकरण, ये हम आपसे जानना चाहेंगे और कैसे बचना चाहिए तमाम कंपनीज को इस रैंसम अटैक से।
देखिए, Ransomware एक इस तरह का अटैक है कि जब कोई साइबर अपराधी आपके सर्वर और सारे डेटा पे कंट्रोल ले लेता है आपकी जानकारी के बिना, और उसे कॉपी करने या चोरी करने की बजाय वो आपकी कंपनी के अंदर ही उस डेटा को पूरी तरह से एनक्रिप्ट कर देता है। मतलब कंपनी के लोग उसे एक्सेस नहीं कर सकते, हैकर उसे एक्सेस कर सकता है। और फिर वो हैकर कुछ लाखों डॉलर आपसे मांगता है और उसको बिटकॉइन के माध्यम से मांगता है, और अगर आपने नहीं दिया तो आप वो डेटा कभी भी यूज़ नहीं कर पाएंगे। आपका पूरा सर्वर का डेटा, चाहे वो ईआरपी हो, ईमेल हो, फाइनेंस का डेटा हो, प्रोडक्शन प्रोसेस हो, कोई भी चीज़ हो, आपके पहुंच से वो बाहर हो जाएगी। और ऐसे अटैक कंपनीज पे, अस्पतालों पे, हालांकि कई पुलिस डिपार्टमेंट्स के ऊपर भी आ चुके हैं, देश विदेश में होते रहते हैं। और एक बार हैकर्स का कंट्रोल आपके सर्वर के डेटा पर पूरी तरह से हो जाता है तो फिर वो बिटकॉइन में लाखों डॉलर की मांग करते हैं और उसके ना देने पर डेटा आपका बेकार हो जाता है, आप इस्तेमाल नहीं कर सकते।
यानी आप ये कह रहे हैं कि कंपनीज के साथ साथ पुलिस डिपार्टमेंट तक ऐसे अटैक्स झेल चुका है।